नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आज का विशेष कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. अगर ज्योतिष विज्ञान में आपको रुचि है तो इस कार्यक्रम को छोड़ा मत करिएगा, जरूर देखा करिएगा। यही कार्यक्रम है जो आपको हर कदम पर असली ज्योतिष सूत्र बताता है। भैया, एक शब्द आप लोग अक्सर सुनते हैं, राजयोग। जो नहीं सुनता वो इधर उधर से सुनकर पूछ जरूर लेता है हमसे कि महाराज कौन कौन सा राजयोग है हमारी कुंडली में, पूछ जरूर लेता है। ये है क्या राजयोग, ये कौन सी बला है भैया? नाम में तो बड़ा आनंद आता है इसको, मतलब बढ़िया नाम है राजयोग, कैसे जैसे लगभग करता है भारी भरकम सा राजा टाइप वाला। इसकी आज पूरी क्रोनोलॉजी, पूरी सच्चाई, पूरा सब कुछ हम आपको बताएंगे। मित्रों, मजबूत ग्रह केंद्र में बैठकर राजयोग का निर्माण करते हैं, ये बात सत्य है। जैसे पंच महापुरुष योग बड़ा राजयोग कहलाता है। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, पांच ग्रहों से पंच महापुरुष योग बनता है। बृहस्पति मंगल से शुरू करते हैं, मंगल के द्वारा रुचक योग, ये बड़ा राजयोग है। केंद्र में मंगल स्वगृही अथवा उच्च के हो तो रुचक नामक पंच महापुरुष योग में से एक योग बनता है, ये बड़ा राजयोग है। बुध के द्वारा भद्र नामक योग बनता है, केंद्र में स्वग्रही अथवा उच्च के हो बुध के द्वारा। बृहस्पति स्वग्रही अथवा उच्च के हो तो हंस नामक पंच महापुरुष योग बनता है। शुक्र के द्वारा मालव्य नामक पंच महापुरुष योग बनता है और शनि के द्वारा सस नामक पंच महापुरुष योग बनता है। ये पांच ग्रहों के द्वारा केंद्र में उच्च अथवा सुग्रही होने पर पंच पुरुष, पंच महापुरुष राजयोग बनता है। क्या देता है फल? बनता तो है। मित्रों, आज की तारीख में राजयोग जैसा कोई योग नहीं है। अब आप चौंक जाएंगे।
ग्रहों के अच्छे और बुरे प्रभाव भर हैं। आप लोग गफलत में रहते हैं। हम एक तो किताब ऐसे जो नकलची लिखते हैं ससुरे, हम एक तो किताब ऐसे हाथ से हमारे सर की थी, देखे थे एक बार, तो मतलब अभी भी उस भाषा को नहीं बदले हैं कि ये ये होने पर आपके पास नौकर चाकर हाथी घोड़ा। अरे भैया आज की तारीख में आदमी बीसवें फ्लैट पे रह रहा, बीसवें फ्लोर पे, कौन सा हाथी घोड़ा पाल लेगा भाई, कौन सा हाथी घोड़ा पालेगा? मतलब भाषा भी अभी वही है। फिर उसको समझाएंगे कि माने नौकर ज़्यादा होंगे, गाड़ी होंगी बहुत ज़्यादा, तो ये सब समझाने लगते हैं। राजयोग शब्द को ही मैं खारिज कर देता हूं। अच्छा फल बुरा फल सिंपल। मजबूत है ग्रह तो समझिए कैसे मजबूत है। कोई भी ग्रह अपने घर का है, 5 से 20 डिग्री का है, वक्री नहीं है, केंद्र अथवा त्रिकोण में है, तो जबरदस्त है। अपनी दशा अंतरदशा में बेहतरीन फल देगा। एग्जाम्पल के लिए, जैसे एक एग्जाम्पल देता हूं, मकर लग्न हो और मंगल चौथे घर में बैठा हो। अभी जब मकर में था, मैं आप लोग को बताऊं मैं कैसे शोध करता हूं, मकर में आया है, कुछ दिन पहले था ना मकर में, अप्रैलवा में, आते ही हमें जमीन का लाभ दिया। हमारा मकर लग्न है और कर्क का हमारा चौथे घर का मंगल है जन्म कुंडली में। लग्नेश के साथ मकर में था, हंड्रेड परसेंट दे दिया तुरंत। राजयोग कारक था, तुरंत जमीन का हमें लाभ दिया, हमें पता भी था। और ये लगभग आठ आठ नौ वर्षों से ये पेंडिंग चल रहा था, कुछ सिस्टम ऐसा था, और आते ही दिया है। अपनी दशा अंतरदशा गोचर दशा कहीं ना कहीं फल देना ही देना है, हंड्रेड परसेंट देना है, हंड्रेड परसेंट देना है। तो या तो अच्छा फल है या बुरा फल है। अब आप राजयोग के चक्कर में पड़े रहते हैं ना, तो वो कुछ कहीं का कहीं कुछ होता नहीं करता है। ये राजयोग, ये राजयोग, ये राजयोग लेके हमारे पास आते हैं, कहीं से सुने रहेंगे। अब और तो और सोचो, दृष्टिगत संबंधवा को भी राजयोग बना देते हैं कि बृहस्पति चंद्रमा को देखे तो गजकेसरी योग बनता है, जबकि सिस्टम ये है कि साथ बैठेगा तब गजकेसरी योग बनेगा, देखने से कैसे बन जाता है।
देखने से कैसे बन जाता है? आप एक किलोमीटर दूर हो हमसे, आप एक किलोमीटर दूर हो हमसे, हम आपको देखे जा रहे हैं, क्या मिल रहा फायदा? आप हमारे बगल हो, हर तरह से फायदा है। देखने से कौन सा फायदा होता है? लॉजिक समझ में नहीं आता हमको। कोई दृष्टि उष्टि का फल नहीं, सब बिंदास रहिए ऐसे, कोई दृष्टि उष्टि का फल नहीं है। अच्छा फल है, बुरा फल है, अच्छी स्थिति में ग्रह है अच्छा फल देगा, अच्छे भाव का मालिक है अच्छा फल देगा, बुरे भाव का मालिक है बुरा फल देगा। अब इसमें ही शोध ये करना होता है कि फल किस लेवल तक जाएगा, कितना बुरा होगा, हाथ पैर टूटेगा कि जान जाएगी। ये शोध का विषय है, अध्ययन का विषय है, गंभीर विषय है। तो राजयोग जैसे बुधादित्य योग है सूर्य बुध का, ये तो जो है किसी जमादार की कुंडली में भी रहेगा, तो अर्थ क्या निकालेंगे? ज्योतिष गलत कहाँ हो जाती है? जब लोग तर्क देते हैं कि भाई उसी समय में कितने, तो हमने इस पर एक वीडियो डाला था कि कैसे हमको फल का आकलन करना होता है, जब फलित कहा जाए तो क्या-क्या ध्यान दिया जाता है, इसकी बड़ी गहरी एक समीक्षा है, एनालिसिस है, विश्लेषण है। तो कोई राजयोग जैसा योग नहीं होता, बिंदास रहिए आप, अच्छा बुरा होता है, समझने की बस स्थिति आनी चाहिए कि हम उसको समझ सकें। फलित कहते समय समझ का ही तो खेल है सारा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का, ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा। और पश्चिमेश्वर शनिधाम फाउंडेशन अपने फुल स्वैग पे है अभी, आप लोग जल्दी जल्दी मेंबरशिप ले लीजिए अगर अभी तक नहीं लिए हैं, विचार कर रहे हैं। मात्र 2000 में मेंबरशिप मिल रही है और जीवन भर की कमाई की गारंटी। ये हमारा अकाउंट नंबर है, क्यूआर कोड है, आप स्कैन कर लीजिए, पे कर दीजिए, मात्र 2000 रुपये। बाकी दानवीरों का स्वागत करते हैं, कोई कुछ भी दे सकता है। 2000 में अगर आप चाहते हैं तो आप मेंबरशिप ले सकते हैं। आप हमारे साथ पार्ट टाइम फुल टाइम काम करके जीवन भर कमाई का रास्ता खोल सकते हैं। क्या है सिस्टम, कैसे काम करना है, इसके लिए हम 30 मई को शनि शरणम सम्मेलन का आयोजन कर रहे हैं। आप लोग का हम हार्दिक स्वागत करेंगे, आप लोग आइएगा जो है बनारस में और आनंद उठाइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा। नमस्कार, श्री राधे।